इस प्यार के चक्कर में बेटा कुछ इस तरह से फस्ता है जैसे आगे को आप पीछे खाई दोनों तरफ आफत आई साइमन नाम का लड़का अपनी गल्फरेंड के साथ अपने पेरेंट से दूर रहता है साइमन और उसकी गल्फरेंड फैबीन एक कार्टून आर्टिस्ट है और ये आर्टिस्ट नेचर की वज़े से अपनी फैमिली से दूर रहते हैं क्योंकि इनकी फैमिली मैं सब के सब डॉक्टर से आज साइमन के फादर का 60th बर्थडे हैं इसलिए साइमन चाता है कि वो अपनी गल्फरेंड को अपने पेरेंट से मिलाएं इसलिए साइमन अपनी गल्फरेंड फैबीन को लेके 6 महीने बाद में अपने पेरेंट से मिलने जा रहा हैं अपने डैड के बर्थडे पर वो अपने father के साथ involved देखता हैं तो वो पूछता है कि यह कौन है तो उसको पता चलता है कि यह lady उसके doctor father की secretary है दरसल साइमन के डैड एक psychiatrist है और ये lady उनकी नई secretary है साइमन के डैड की इन हरकतों के बारे में उनकी family को कोई problem नहीं था कि साइमन के डैड अपने patients के साथ affair रखते है और पुराने patients को ही अपनी secretary में बदल देते हैं और उनसे affairs चलाते हैं साइमन की mom को इस बात से बहुत hurt होता था कि साधी सुधा होने के बावजूद भी उसका husband अपने patients और अपनी secretary से affair रखता है लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती क्योंकि वो खोद साइमन के डैड डॉक्टर क साल के नीचे काम करती है इसलिए सामन की mom को मन मारके भी सामन के डैड के साथ रहना पड़ता है वो अपनी साधी को बचाने की खोसिष करती है साइमन की mom साइमन को बताती है कि मेरी साधी तूटने के कगार पे हैं तुम्हारे dad न Each 1983 रखी है और secreट का नाम है सूनिया अब सोनिया के साथ holiday पे जा रहे हैं तो मेरी साधी तूटना definite है क्योंकि ये सोनिया तुमारे डेट से साधी करके रहेगी तो Simon अपनी mom को कहता है कि इसमें मैं क्या कर सकता है वो कहती है कि clinic में तुम मेरा काम करना तो मैं free हो जाऊंगी और तुमारे डेट के साथ holiday पे मैं चली जाऊंगी ताकि मैं अपनी साधी को बचा सकता है अब Simon को अपनी माँ पे काफी तरस आता हैं और वो अपने डेट के clinic में काम करने के लिए तयार हो जाता है ताकि उसके mom dad क साधी बच सके अब साइमन के डैड बिना मन से ही सही लेकिन अपनी वाइफ या को करने के लिए राजी को को कहती है कि अगर तुम्हारे डैड के साथ में होलिडे पे जाती और हमारा relationship थोड़ा strong हो जाता तुम हमारे बीच में क्यों कूद पड़े हो इस बात पे Simon कहता है कि तुम मेरे डैड की हरकतों को नहीं जानती हो क्या उनके past relationship के बारे में तुम्हें पता नहीं है क्या उनकी बहुत सारी girl friends रह चुकी है और उनकी ये आदत है सोनिया कुछ देश सोचती है और साइमन को घर के अंदर आके कहती है कि तुम्हें हमारे relationship के बारे में कुछ नहीं पता है तुमारे father और मैं काफी गहरे relationship में है तुम अपने ideas अपने past में ही रखो साइमन को अब लगा कि सच में ही सोनिया उसके dad से काफी close relationship में है और वो निरा invest मत करो साइमन को पता था कि उसके dad holiday पे जाने के बावजूद भी सोनिया से बाते कर रहे हैं साइमन और सोनिया को यहां पर यह काम दिया गया था कि उसके dad की जितनी भी video clips cassettes जिसमें उसके interviews और lectures थे उन lectures को text form में convert करना था जो की काफी boring काम था lecture को सुनके उनके text लिखना स साथ साथ सोनिया को भी काफी boring लगता था सोनिया emotional होके साइमन को कहती हैं कि तुमारे dad मुझे अपनी girlfriend मानते हैं वो openly मुझे प्यार का इजहार करते हैं और मुझे यहां पे अकेला चोड़के तुमारी mom के साथ holiday पर चले गए हैं और वो थोड़ा emotional हो जाती हैं और रोने ल साइमन को भी लगा कि उसके dad कर तो गलत ही रहे हैं तो साइमन शोनिया को console करने की कोसिस करता है और उसको tissue paper देता हैं सोनिया साइमन के गले लगे जोर जोर से रोने लगती हैं और काफी emotional हो जाती हैं वो इतनी ज़्यादा emotional हो गई हैं कि अब वो साइमन को emotional outburst में kiss करने उसकी mom ने उसको यहाँ पर काम करने के लिए इसलिए रखा कि वो शोनिया को उसके dad से दूर रख सके लेकिन अब वो खुद सोनिया के close हो रहा हैं वो अपनी family के complex network में अब पस्ता ही जा रहा हैं क्योंकि उसकी girlfriend उसको कहती हैं कि हमारा cartoon festival दो हपते बाद में ही हैं तुम में मा के किये हुए वादे को तोड़ सकता हैं अगले दिन साइमन सोनिया को जाके sorry बोलता है कि कल जो भी हुआ वो नहीं होना चाहिए लेकिन सोनिया बड़े आराम से अपना सिर इलाके बोलती हैं कि ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है जैसे सोनिया के लिए ये एक normal सी बात हो साइमन को भी लगा कि कहां फस गए यार तो वो सोनिया के जाने के बाद में सोनिया के बारे में और जानकारी इकटा करने की कोसिस करने लगा क्योंकि सोनिया उसके डैड की ex-patient थी इसलिए वो सोनिया की file निकालता है और वो पढ़ता है कि सोनिया societal tendency की patient थी जिसका treatment उसके ड confidential होती है वो साइमन ने पढ़ ली है अब सोनिया अपनी file ढूंड रही है वो नहीं चाहती थी कि उसकी suicidal tendency के बारे में कोई और जाने वो साइमन को कहती है कि तुम मेरी file मुझे दे दो साइमन उसको file निकालके दे देता है सोनिया emotionally रोते हुए कहती है कि तुमें हमारी private information नह से एक बार साइमन को किस करने लग जाती है और इस बार साइमन भी अपने आपको नहीं रोक पाता और वो भी सोनिया के साथ involved हो जाता है कुछ moments के बाद में सोनिया साइमन को कहती है कि यहां पे कोई आ जाएगा हम नीचे चलते हैं सोनिया नीचे जाने के लिए दरवाजा खोलती हैं तो वो देखती हैं कि क्लिनिक में दूसरे काम करने वाले लोग आये हैं और वो सोनिया को कुछ instruction दे रहे हैं साइमन अपने आपको अंदर के रूम के दरवाजे के पीछे चुपा लेता हैं इन लोगों के जाने के बाद में सोनिया और साइमन दोनों नीचे के र पसा हैं कि वो चाहा कर भी अब यहां से जा नहीं सकता साइमन सोनिया के साथ थोड़ी देर बैट के बाहर के कमरे में बात करना चाता हैं लेकिन सोनिया को कुछ ज्यादा ही जल्दबाजी थी वो अंदर वाले रूम में जाके साइमन को अपनी तरफ एट्रक्ट करती हैं औ और सोनिया उसको अपने घर के पास छोड़ देती हैं सोनिया साइमन को कहती हैं कि कभी मेरे घर पर भी आओ साइमन उसको किस करते हुए कहता हैं कि मैं जरूर टाइम निकालके मैं तुमारे घर पे आऊंगा फिर सोनिया वहां से चली जाती हैं अब साइमन अपने घर की तर कर रही हूं तुम तो अपने मॉम और डैड के काम में बिजी हो मुझे किसी का तो साथ चाहिए ना फिर भी साइमन की गल्फरेंड फैबीन साइमन को किस करती हैं और वो कहती हैं कि तुम जल्दी से वापस काम पे लौट आओ लेकिन साइमन को अब ऐसा लगने लगा कि उसकी फ्रेंड के साथ चलने लगा हैं और उसके मन के अंदर सक्का बीच पैदा हो गया हैं तो साइमन इन दोनों का पीछा करता हैं और वो देखता हैं कि उसकी गल्फरेंड उसके नए आर्टिस्ट फ्रेंड के साथ कार्टून फैस्टिवल की तयारी में पुरी तरह से जुटी हुई हैं साइबन फैबीन को कहता है कि तुम तो बड़ी जल्दी बदल गई तुमने तो अपना फ्रेंड बहुत जल्दी बदल दिया तो वो कहती है कि दो हफ्ते के अंदर अंदर काटून फेस्टिवल स्टार्ट होने वाला है मुझे कोई तो चाहिए था जिसके साथ मैं इ प्लीज थोड़े दिन तक और मैनेज कर लेना हम यहाँ पर दोनों अच्छे से हॉलिडे इंजॉई कर रहे हैं प्लीज मेरे लिए तुम काम मत छोड़ना अब साइमन पूरी तरह से कन्फ्यूज था कि वो करे तो क्या करें साइमन उसी रात अपनी गल्फेंड के साथ अपनी गल्फेंड को कहता है कि वो सोनिया के साथ इंटिमेट हुआ था यह सुनके फैबीन को बहुत बड़ा धक्का लगा और फिर वो वहां से चली जाती हैं थोड़ी दिर बाद में साइमन को सोनिया का मैसेज आता है कि आज सैटर्डे हैं अगर तुम फ्री हो तो तुम मेरे घर पे हो साइमन अब सोनिया के घर पे चला जाता हैं वो देखता हैं कि सोनिया अकेली फ्लैट में रह रही हैं वो सोनिया के पास जाता हैं और थोड़ी बाते करने के बाद में ये दोनों किस करने लगते हैं और इंटिमेट होते हैं सोनिया साइमन को डिनर सर्व करती टेनर टेबल पर ये दोनों एक दूसरे से काफी बाते करते हैं जिसकी वज़े से ये काफी क्लोज आ जाते हैं अगले दिन सुबह जब साइमन उठता है तो वो देखता है कि शोनिया मार्केट से कुछ लेने के लिए जा चुकी है और वो देखता है कि उस फ्लैट में उसके गल्फेंड शोनिया की एक तस्वीर रखी हुई है उसको ये समझ में आ जाता है कि ये फ्लैट उसके डैड नहीं सोनिया को दिया है तब ही वो देखता है कि उसके डैड हॉलिडे इंजॉई करके वापस आ चुके हैं उसके डैड सोनिया के घर में साइमन को देखके लेने आया हूँ वो कहते हैं कि क्या तुम्हें पता हैं कि सोनिया को एक बेबी चाहिए सोनिया मेरे साथ इसलिए रेलेशन में हैं कि उसको एक बेबी चाहिए और वो कहता है कि मेरी तो अलरड़ी वैसेक टॉमी हो चुकी हैं मेरी नस्बंदी हो चुकी हैं मैं सोनिया को ब पूछती हैं कि बेबी तुम्हें अच्छे से नींद आई क्या सिर्फ साइमन के डैड को जलाना चाहती थी और इसके बाद में साइमन के चेहरे पे एक अजीब सी मुस्कान आ जाती हैं साइमन का डैड थोड़ा कन्फ्यूज हो जाता है और वो कहता है कि मेरे लिए तुम दो करने को तयार नहीं थी कि उसका बेटा भी उसकी सौतन के प्यार में पढ़ गया है अब दोनों मा बेटे मिलके यहां पे रोने लगते हैं लेकिन अब पस्ताए क्या हो जब चड़िया चुक गई खेत पानी तो कुछ बचा नहीं हाथ में आ गई रेत दिनों के बाद में सो साइमन का होता है क्योंकि साइमन के डैड करवा चुके थे सोया को हमेसा से वे बेवी चाहिए था उसको फ्लैट तो अब राभी था बेबी तो अब बेभी मिल गया हैं और प्यार करने के लिए लिए साइमन थो है हैं कि उसकी लाइफ के साथ हुआ क्या उसकी लाइफ जो एक साल पहले अपनी गल्फेंड के साथ वेल सैटल थी वह अपनी फैमिली नेटवर्क में कुछ ऐसा फसा कि आगे कुआ पीछे खाई दोनों तरफ आफ़त आई और इसी के साथ ये मुवी एंड हो जाती है मुवी का अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजेगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा एंड थैंक यूफ